तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel coin old is gold में।
आप लोगों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वो बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिले। और दोस्तों वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। शेयर करने के लिए मैं इसलिए कहता हूँ, जो कोइन मैं आपको अपनी वीडियो में दिखाता हूँ आपके पास होते हैं तो बहुत अच्छी बात है, आपके पास ना हो क्या पता आपके यार दोस्तों के पास हो, आपके रिश्तेदारों के पास हो, इसलिए ये वीडियो उनको भी शेयर कीजिए, उनको भी पता लगना चाहिए कि कौन सा कॉइन क्या वैल्यू रखता है। जैसे कि आज आप लोगों ने थंबनेल देख लिया होगा, आज हम बात करेंगे Copper-Nickel के पांच रुपए के सिक्के के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ये सभी के पास सिक्के होते हैं Copper-Nickel के पांच रुपए के। तो इसमें मैं आपको स्केयर वैरायटी और रेयर वैरायटी बताऊंगा, जो कि 2024 की कॉइन बुक आई है उसमें इन कॉइन के रेट बढ़ चुके हैं। मैं कॉमन सिक्कों के बारे में बिल्कुल भी नहीं बताऊंगा, मैं स्केयर के बारे में बताऊंगा और रेयर के बारे में। तो वीडियो पूरी एंड तक देखना, तभी आपको अच्छे से पता लगेगा कि मैं कौन से सिक्के की क्या वैल्यू बता रहा हूँ, कौन सा मैं स्केयर कैटेगरी का बता रहा हूँ और कौन सा मैं रेयर कैटेगरी का बता रहा हूँ, और इन दोनों के रेट क्या बता रहा हूँ, क्योंकि रेट बहुत ज़्यादा महंगे हो चुके हैं। इसलिए वीडियो पूरी एंड तक देखने के लिए कहता हूँ दोस्तों। वीडियो ज़्यादा बड़ी नहीं होती, आठ से नौ मिनट की ओनली वीडियो होती है, तो इतना आप अपने लिए टाइम निकाल लीजिए, क्योंकि आपके जो रेयर सिक्के होते हैं एग्जीबिशन वगैरह में वो लोग सस्ते दामों पे खरीद लेते हैं, क्योंकि आपको अपने सिक्कों के प्राइस नहीं पता होते, इसलिए आप लुट के आ जाते हैं। उसके बाद आके मेरी वीडियो देखते हैं, तब आके कई सब्सक्राइबर मुझे कमेंट करते हैं कि सर हमारे हमारे पास ऐसे सिक्के थे लेकिन हमारे साथ फ्रॉड हो गया, हमारे साथ एग्जीबिशन में सस्ते दामों पर सिक्के खरीद लिए। तो इसलिए आप वीडियो पूरी देखिए। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको इन सिक्कों की बेसिक इन्फॉर्मेशन दे देता हूं। ये बनाए गए थे उन्नीस सौ बानवे से लेके 2004 तक। मेटल Copper-Nickel है, वेट 9 ग्राम है, साइज 23 एम एम है, शेप इनकी गोल है। ये इसकी ओवर साइज देखिए, यहाँ पे आपको अशोक स्तंभ देखने को मिलेगा और एक तरफ भारत लिखा है हिंदी में, दूसरी तरफ इंडिया लिखा है इंग्लिश में। अब इसकी रिवर्स साइड की बात करेंगे तो सबसे ऊपर हिंदी में रुपए लिखा है, बीच में अंक में पाँच लिखा है, उसके नीचे इंग्लिश में रुपीस लिखा है और दोनों तरफ आपको फूल की पत्तियां देखने को मिलेंगी और सबसे नीचे आपको ईयर और मिंट देखने को मिलेगा। तो बस मिंट आपको बहुत अच्छे से देखना है, ईयर और मिंट आपको गौर करना है कि कौन से सिक्के में कौन सा स्केयर आता है, कौन सा रेयर आता है। बस सिक्कों में यही चीज इसमें खास देखनी होती है, ये वाले सिक्कों में। अब सबसे पहले हम बात करेंगे उन्नीस सौ तिरानवे के सिक्के की, क्योंकि उन्नीस सौ बानवे के कॉमन है। उन्नीस सौ तिरानवे के सिक्के की बात करेंगे जो कि बॉम्बे कलकत्ता दोनों मिंट से बनाए गए थे। दोनों मिंट के सिक्के स्केयर कैटेगरी में हैं। सबसे पहले मैं आपको बॉम्बे के सिक्के का रेट बता देता हूं। बॉम्बे का सिक्के का जो रेट है वो चल रहा है किताब के हिसाब से पचास रुपये और कलकत्ता मिंट का भी रेट पचास रुपये दे रखा है किताब में। एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में पंद्रह रुपये और यूएनसी कंडीशन में पचास रुपये। तो देख लीजिए दोस्तों, एक्स्ट्रा फाइन से यूएनसी में कितना डिफरेंस आ जाता है सिक्कों में। लेकिन आप लोग सोचते हैं कि मैंने अगर पचास बताए हैं तो आपका घिसा पिटा सिक्का भी पचास रुपये का होगा, लेकिन ऐसा नहीं होता।
आप समझिए यूएनसी कंडीशन होती है, एकदम चमचमाता हुआ बिल्कुल सिक्का होना चाहिए, उसके पचास रुपए दे रखे हैं। बाकी एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में पंद्रह से बीस रुपए का सिक्का है। अगर आपके पास ये बहुत सारे सिक्के किलो के भाव में, तो आपके शहर में टाइम टाइम पे एग्जीबिशन लगती है, वहां जाके आप ये सिक्के सेल कर सकते हैं। आपसे बीस रुपए पच्चीस रुपए पीस पे सिक्के ले लिए जाएंगे। अब बात करते हैं हम उन्नीस सौ पचानवे के सिक्के की। ये चार मिनटों में बनाए गए थे, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, नोएडा। इसमें दोस्तों बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद कॉमन है। इसमें आता है स्केयर कैटेगरी में नोएडा मिंट। ये जी, ये देख लीजिए आप, नोएडा मिंट का सिक्का है उन्नीस सौ पचानवे का, 1995। इसकी अगर कीमत की बात करें तो एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में ये सिक्का चालीस रुपए का है और यूएनसी कंडीशन में ये सिक्का महंगा है, अस्सी से नब्बे रुपए का सिक्का है। ये एक नोएडा मिंट का सिक्का है, ये देख लीजिए उन्नीस सौ पचानवे का। अब बात करते हैं उन्नीस सौ छियानवे के सिक्के की। ये भी चार मिनटों में बनाए गए थे, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, नोएडा। इसमें बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद कॉमन है। इसमें नोएडा जो आता है वो आता है स्केयर कैटेगरी में। कीमत की बात करेंगे तो इसके भी आपको एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में मिल जाएंगे चालीस रुपये और यूएनसी कंडीशन में आपको मिल जाएंगे अस्सी रुपये। उन्नीस सौ पचानवे और उन्नीस सौ छियानवे दोनों सिक्कों के नोएडा मिंट के सिक्के होने चाहिए। अस्सी अस्सी रुपये इनकी वैल्यू है। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं उन्नीस सौ सत्तानवे के सिक्के की। ये भी चार मिनटों में बनाए गए थे, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, नोएडा। इसमें दोस्तों कॉमन कैटेगरी में होने के बावजूद भी नोएडा मिंट का सिक्का बहुत महंगा है। मतलब कॉमन कैटेगरी में जैसे और सिक्कों के रेट पाँच से दस रुपये हैं कंडीशन के हिसाब से, लेकिन इसका जो सिक्के का रेट है वो है यूएनसी कंडीशन में कॉमन कैटेगरी में होने के बावजूद नोएडा नोएडा मिंट वो है सौ रुपये उन्नीस सौ सत्तानवे का। और कलकत्ता मिंट इसमें स्केयर कैटेगरी का सिक्का है, उसके भी सौ रुपये दे रखे हैं कीमत, चाहे वो कलकत्ता का हो चाहे वो नोएडा का हो, सौ रुपये का सिक्का है उन्नीस सौ सत्तानवे का। ठीक है दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो अच्छी लग रही होगी तो लाइक जरूर कर देना दोस्तों। अब बात करते हैं हम उन्नीस सौ अट्ठानवे के सिक्के की। ये मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि ये सिक्का भी जो स्केयर कैटेगरी के सिक्के हैं उन सिक्कों में ही इसका रेट आता है, इसलिए मैं इस सिक्के का बता रहा हूं, नहीं तो इस सिक्के की बताने की जरूरत नहीं थी क्योंकि किताब में ये सिक्का कॉमन दे रखा है उन्नीस सौ अट्ठानवे का। जो नोएडा मिंट का सिक्का है उसके प्राइस इन्होंने पचास रुपये दे रखे हैं, तो मैंने सोचा बता दिया जाए कि अगर आपके पास अच्छी कंडीशन में सिक्का है तो नोएडा मिंट का उन्नीस सौ अट्ठानवे का भी आप पचास रुपये में दे सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों सन दो हज़ार के सिक्के की। ये देख लीजिए आप अपने स्क्रीन पर, ये पाँच मिनटों में बनाए गए थे। एक इसमें फॉरेन मिंट है, चार इंडियन मिंट है। कॉमन कैटेगरी का ही सिक्का है नोएडा मिंट का इसमें भी, लेकिन कीमत है पचास रुपये।
ठीक है, अब बात करते हैं दोस्तों सबसे महंगे सिक्के की, जो कि पाँच रुपए के Copper-Nickel के सबसे महंगे सिक्कों में से एक है। आम चलन में मिलने वाला पाँच रुपए का सबसे महंगा सिक्का यही है। ये आपको आसानी से मिल जाएगा। अब मैं इसके बारे में आपको पूरी डिटेल में बता देता हूँ। ये 2004 का सिक्का है, पाँच रुपए का, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, तीन मिनट से बनाया गया था। कॉमन, स्केयर, रेयर, तीनों वैरायटी भी है इसमें। अब इसमें कॉमन कौन सा है, स्केयर कौन सा है, रेयर कौन सा है, ये आप अच्छे से सुनिए। सबसे पहले हम बॉम्बे के सिक्के की बात करेंगे, जो कि है कॉमन कैटेगरी का सिक्का बॉम्बे का। मैंने पहले भी इस पे बहुत वीडियो बना रखी है, लेकिन मेरे सब्सक्राइबर कुछ जुड़े हैं, उनके लिए मैं खास तौर पे ये वीडियो बना रहा हूँ, नए सब्सक्राइबरों के लिए। पुराने लोगों को तो पता ही है कि 2004 का कौन से मिंट का सिक्का कितना ज़्यादा महंगा है। ठीक है दोस्तों, इसमें जो बॉम्बे मिंट का सिक्का है उसकी अगर हम कीमत की बात करेंगे 2004 के, तो वो है सौ रुपये से लेके डेढ़ सौ रुपये। तीनों मिंट के सिक्के बिकेंगे आपके। ठीक है दोस्तों, सौ से डेढ़ सौ रुपये है बॉम्बे मिंट के सिक्के की वैल्यू। अब आते हैं कलकत्ता मिंट के, जो कि स्केयर कैटेगरी का सिक्का है। इसमें जो वेरी फाइन कंडीशन में सिक्का होगा वो होगा सौ रुपये का कलकत्ता मिंट का। ध्यान से देखना, कलकत्ता मिंट के सिक्के की बात कर रहा हूँ। और एक्स्ट्रा फाइन का होगा दो सौ रुपये का, और यूएनसी कंडीशन का इसमें दो सौ रुपये रेट दे रखे हैं, लेकिन मार्केट में वो सिक्का तीन सौ से चार सौ रुपये का है कलकत्ता मिंट का। ठीक है दोस्तों, स्केयर कैटेगरी का सिक्का है तीन सौ से चार सौ रुपये का। अब आते हैं सबसे महंगे सिक्के पे, जो कि है हैदराबाद मिंट का। ये पाँच रुपये का सबसे महंगा सिक्का है, ये हैदराबाद मिंट का सिक्का है। कीमत मैंने अभी कुछ दिन पहले ही, मतलब पंद्रह से बीस दिन पहले ही मैंने इसकी कीमत बताई थी एक वीडियो में, लेकिन मैं आपको इसकी दोबारा कीमत बता देता हूँ। स्टार मिंट मार्क ये देख लीजिए आप अच्छे से, स्टार मिंट मार्क है यहाँ पे। ठीक है, अब वेरी फाइन कंडीशन में इसकी जो कीमत है दोस्तों, किताब में पाँच सौ रुपये दे रखी है, लेकिन अट्ठारह सौ रुपये से दो हज़ार रुपये का सिक्का है ये वेरी फाइन कंडीशन का ही। ठीक है, इससे नीचे तो ये सिक्का आपको मिलेगा ही नहीं कहीं पे भी। अगर कहीं पे मिल भी रहा हो ना ये सिक्का आपको अट्ठारह सौ से नीचे, तो तुरंत ले लेना, क्योंकि ये सिक्का बहुत महंगा सिक्का है। वेरी फाइन कंडीशन का ही अट्ठारह सौ का है, कीमत मात्र पाँच सौ दे रखी है, क्योंकि किताब वाले अपने लिए ही छापते हैं ये बुक, आ, आपके महंगे महंगे सिक्के सस्ते दामों पे लेने के लिए। बाद में जब आपके पास से सिक्के चले जाते हैं, वहीं अगले साल ये सिक्कों के रेट ये लोग बढ़ा देते हैं। एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में इसके सिर्फ हज़ार रुपये रेट दे रखे हैं। मैं कह रहा हूँ मुझे दे दे कोई भी एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में हज़ार रुपये इस सिक्के के, मैं कितने भी लेने के लिए तैयार हूँ। इसके एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में रेट है तीन हज़ार रुपये, कम से कम रेट बता रहा हूँ, ये तीन हज़ार रुपये हैं। और यूएनसी कंडीशन में इसके रेट दे रखे पच्चीस सौ रुपये, लेकिन मार्केट में जो इसके रेट है दोस्तों वो है कम से कम पैंतालीस सौ रुपये।
बयालीस सौ से पैंतालीस सौ रुपये का ये सिक्का है मार्केट में, 2004 हैदराबाद मिंट। ये देख लीजिए, आपके साथ इतना ज़्यादा विश्वासघात हो रहा है किताब के तौर पे। किताब को आप इतना सीरियसली मत लीजिए, क्योंकि किताब आपको सिर्फ स्केयर और रेयर वैरायटी के बारे में बता देती है, लेकिन कीमत जो होती है, कीमत आपको डीलर ही बताएगा। जो मार्केट में बैठा डीलर है वो ही आपको रियल की कीमत बताएगा कि सिक्के की क्या कीमत है। किताब के हिसाब से बिल्कुल भी बेचने की ज़रूरत नहीं है सिक्कों को। इससे अलग आपको कोई और जानकारी चाहिए तो चैनल की मेंबरशिप लेके आप मुझसे पूछ सकते हैं। चैनल की मेंबरशिप ज़्यादा महंगी नहीं है, मात्र दो सौ निन्यानवे रुपये की मेंबरशिप है एक महीने की। ये आपके फ़ायदे के लिए ही है, आपको लूटने से बचाने के लिए। दो सौ निन्यानवे रुपये की मेंबरशिप है एक महीने की, जिसमें मैं आपको तीस से पैंतीस कोइन के बारे में इन्फॉर्मेशन दे दूंगा।
दोस्तों वीडियो अच्छी लगी लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं आपके लिए रोज़ ऐसी नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।